भाजपा नगरोटा एवं धर्मशाला मंडल की एक विशेष बैठक का आयोजन सर्किट हाउस धर्मशाला में किया गया। इस बैठक में प्रदेश भाजपा संगठन मंत्री पवन राणा मुख्य अतिथि के रूप में रहे। उनके साथ बैठक में प्रदेश मीडिया प्रभारी राकेश शर्मा, प्रदेश प्रशिक्षण प्रकोष्ठ के संयोजक राजपाल सिंह एवं प्रदेश सचिव जय सिंह उपस्थित रहे। बैठक में पूर्व कार्यक्रमों को लेकर समीक्षा भी हुई। प्रदेश मीडिया प्रभारी राकेश शर्मा ने बताया कि जिस प्रकार से अभी HAMIRPUR संसदीय क्षेत्र की एक सड़क योजना संपन्न हुई है, उसी पद्धति पर आज से कांगड़ा चंबा संसदीय क्षेत्र की ई विस्तारक योजना प्रारंभ हो गई है। इस बैठक में विस्तार से प्रशिक्षण हुआ है कि किस प्रकार से अपने संगठन के प्रत्येक कार्यकर्ता का सत्यापन डिजिटल माध्यम से किया जाएगा। उन्होंने बताया कि देश में भारतीय जनता पार्टी पेपरलेस होने की ओर बढ़ रही है और इसमें भारतीय जनता पार्टी हिमाचल प्रदेश की प्रथम पहल है। आने वाला समय डिजिटल युग का है और भारतीय जनता पार्टी में उसमें प्रथम स्थान प्राप्त करेगी। शर्मा ने कहा कि इस कार्यक्रम को सफल करने के लिए कांगड़ा संसदीय क्षेत्र के सभी प्रदेश पदाधिकारी गण, जिला पदाधिकारी गण, मंत्री, विधायक गण कार्य कर रहे हैं और ये योजना 30 सितंबर तक चलेगी। उन्होंने बताया कि ये देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की दूरदर्शिता की किस प्रकार से सरकार में आते ही उन्होंने आईटी क्षेत्र को बढ़ावा दिया, आज इसका बड़ा स्वरूप हमारे सामने आ रहा है। आने वाले समय में आईटी बहुत अहम क्षेत्र होने वाला है और भाजपा इसमें प्रथम स्थान पर खड़ी होगी।
आज की बैठक धर्मशाला में धर्मशाला मंडल और नगरोटा मंडल की हो रही है और इसमें हमारे संगठन मंत्री आदरणीय पवन राणा जी, राजपाल जी, जय सिंह जी, ये लोग इस बैठक में उपस्थित हैं। और आज से ही 2022 के चुनावों का जो शुरुआत है, जो शंखनाद है, उसको हमने बजा दिया है और जो बूथ लेवल के कार्यकर्ता हैं उनको पूरी तरह से तैयार करके ये जो चुनाव है 2022 के लिए वो हमने पूरी तैयारी जो है आज से आरंभ कर दी है।
क्या खास है आज की बैठक?
आज मैं आज जो हमारे ई विस्तारक योजना है उसमें जो हमारे विस्तारक हैं वो पूरी कंस्टिट्यूंसी में जाएँगे। उसी कंस्टिट्यूंसी से जैसे धर्मशाला मंडल है तो धर्मशाला मंडल के ही लोग उसी कंस्टिट्यूंसी में हर बूथ पे जाएँगे और बूथ में हमारे पन्ना प्रमुख से लेके बीएलए और पालक बूथ अध्यक्ष इनकी पूरी जांच पड़ताल करेंगे और इनकी जांच पड़ताल हम मोबाइल ऐप से करने जा रहे हैं। ये पहली बार हो रहा है कि हम जो है पेपरलेस जो है वो ई अपना ई विस्तारक योजना जो है वो आज से आरंभ करी जा रही है। नहीं, सब जगह हमारे ऐसी संरचना है कि हमारे सभी पन्ना प्रमुख सभी बूथों में जितने हमारे सात हज़ार कुछ बूथ हैं, पूरे बूथों में जो है हमारे पन्ना प्रमुख, बीएलए, बूथ पालक और बूथ पर अपने बूथ अध्यक्ष, ये सब जो हैं वो बन चुके हैं और उनकी पूरी जांच जो अभी जो है पूरी ई विस्तारक योजना के तहत पूरी जांच होने जा रही है।